कि नमस्कार आदब दोस्तों मैं लाल हूं मश्यक पॉब्लिक चैनल से मुम्रा कौसा कि कहते हैं मुम्रा कौसा में मुस्लिम की आबादी है और मुसल्मान एक अल्ला अल्ला ने इसी कौम बनाया है कि शायद सारी दुनिया की चीजे मिलके भी ना उस किताब की बराबरी कर सकते हैं ना उस खुदा की बराबरी कर सकते हैं लेकिन मुसल्मान चाहे आउरत हो चाहे आदमी इतना गिर चुका है कि कुछ तजबीर मुम्रा किस्मत कॉलोनी से मदिना अपर्मेंट से आई है सेकेंड फ्लॉर्म बे ये सोसल मीडिया पर भी ये काफी जादा वायर हो रहा है एक बच्ची को लेके कि एक बाप ने दूसरी शादी की और दूसरी शादी करके जो है अपनी आउरत को लेके आया निका करके और पहले जो शादी से दो बच्चे थे उसके एक लड़की एक लड़का तो जो दूसरी माँ से शादी करके लेके आए वो माने उन बच्चों के उपर किस तरीके से पूरे लॉक्ड़ॉन में उन बच्चों से बरतन मंजवाना, जमीन पुछवाना, कपड़े दुलवाना और अगर नहीं वो बच्चे अगर करते तो उनको छटके देना मुंबत्ती से, चिम्टे से जला के और उनको मारना, उनको चार बजे रात कोई उठा देना, इतने जादा जुल्म कि सोतेली मा का जो है, मैं यह नहीं कहता हूँ कि सारी माय इसी होती है, सोतेली है अखिर तो क् गया, इस न्यूस के जरीए से मैं एक चीज आओर बोलूँगा, कि मुम्रा पुलिस ने एक शिकायत तो दर्च कर ली है, लेकिन क्या इसका जिम्मेदार क्या इसका बाप नहीं है, क्या बाप को नहीं दिखता है, बाप ने अखिर शादी करके इन बच्चों के लिए लाया कर देगा, और यह उतन ही कुसरवाल बाप है, जितना बीवी कुसरवार है, उतन ही कुसरवार बाप भी है, क्योंकि बाप जान बूच कर कहीं अंजान बना है, और इन चीजों को बढ़ावा दिया है, तब ही जाके यह चीजें हो पाई हैं, मैं दिखाता हूँ कुछ में इतना जुल्म किया, यह जो वाकिया है, अक्तूबर 2019 में मुम्रा की किस्मत कॉलोनी, मदीना अपार्टमेंट, सेकेंड फ्लोर पर हुई इस शादी में, परवीन नाम की इस औरत ने इस बच्ची आफरीन पर बे इंतहा जुल्म किये, दिमागी और जिस्मानी तोर पर, संगम जुलर्स की गली में हाजी मलंग बिल्डिंग में रहने वाले मुहसीन की बहन परवीन शेख ने बच्ची को चाकू चमच, स्टील के स्केल, जाडू से बहनेमी से पिटा करती थी, खाने पीनी के लिए बच्चों को तरसाया करती थी, सब जानते बुचते हुए भी, उस बच्ची का बाप खामोश रहा, दोस्तों हमें आपकी मदद से इनको एक्सपोस करना है, जादा से जादा प्लीज इस वीडियो को शेयर करें, ताकि लोगों को पता चले इनकी असलियत और इनको सजा मिले। झाल